Hello friends, CompetitionCommunity के weekly current affairs Program में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं पिछले वीक में Science & Technology और Environment से रिलेटेड उन सभी महत्वपूर्ण current affairs को जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। उन सभी पार्ट को आज के सेशन में कवर करने वाले हैं और हमारा अप्रोच रहेगा कि हम इसके current affairs पार्ट के साथ साथ इसके स्टैटिक पार्ट को भी कवर करेंगे और यही आपके एग्जाम को क्रैक करने का सबसे बेस्ट स्ट्रैटेजी होता है, जिसमें कि आप करंट भी पढ़ते हैं और पैरेलली उससे जुड़े हुए महत्वपूर्ण स्टैटिक पार्ट को भी पढ़ते हैं, क्योंकि यही एग्जाम में ज़्यादातर पूछा जाता है। हम पूरे सेशन के दौरान जो भी डिस्कशन करते हैं, चाहे वो करंट का पार्ट होता है, चाहे उससे जुड़े हुए किसी दूसरे स्टैटिक पार्ट का जो सेगमेंट होता है, वो पूरा सेगमेंट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है, चाहे राष्ट्रीय स्तर का एग्जाम हो, चाहे वो उसे स्थानीय स्तर का या राज्य स्तर का एग्जाम कहें, उन सभी पार्ट में ये इंपॉर्टेंट होता है। चाहे वन डे एग्जाम की बात करें, चाहे रिटन एग्जाम में, सभी जगह ये कंटेंट आपको बहुत हेल्प करने वाले हैं। तो प्रीवियस सेशन के दौरान हमने जहां तक कवर किया हुआ था, तो प्रीवियस सेशन में हमने 17 अप्रैल तक कवर कर लिए थे। इसके आगे हम 18 से लेकर 24 अप्रैल तक की current affairs को कवर करेंगे, जो Environment और Science & Technology सेगमेंट से रिलेटेड होगा। तो देखते हैं आज का महत्वपूर्ण और सबसे फर्स्ट जो आपका सेगमेंट देख रहे हैं और आर्टिकल है, that is about a विश्व धरोहर दिवस 2022। This content is, content is very very important for examination point of view. याद रखेंगे, विश्व धरोहर दिवस प्रतिवर्ष 18 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है और 18 अप्रैल को ये सेलिब्रेट किया जाता है। इसमें ये होता है कि वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में यूनेस्को वर्ड देख रहे हैं, U N E S C O, इसका फुल फॉर्म क्या है? United Nation Environmental Scientific and Cultural Organisation, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पेरिस, जो फ्रांस की राजधानी है, ठीक है। और यहाँ पे देखते हैं कि वर्ष 2022 में ये, अ, वर्ल्ड हेरिटेज डे जो है सेलिब्रेट किया गया और इसका जो थीम था, ये थीम कोई भी इंपॉर्टेंट डे होते हैं उसका थीम होता है वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है, धरोहर और पर्यावरण, हेरिटेज एंड द क्लाइमेट। ये इस साल का जो है महत्वपूर्ण इसका थीम था। यूनेस्को क्या करता है कि वैश्विक स्तर पर देखते हैं कि तीन महत्वपूर्ण लिस्ट ये जारी करता है। तीन महत्वपूर्ण लिस्ट में एक पहला साइड लेता है कल्चरल, दूसरा लेता है ये है वो है आपका नेचुरल, और तीसरा होता है मिक्स्ड, ठीक है, सांस्कृतिक, प्राकृतिक और मिश्रित श्रेणी में तीन महत्वपूर्ण जो है कैटेगरी में क्या अपनी लिस्ट करता है। विश्व के ऐसे जगहों को चिन्हित करता है जो सांस्कृतिक रूप से महत्वपूर्ण है, प्राकृतिक रूप से महत्वपूर्ण है और मिश्रित श्रेणी में महत्वपूर्ण है, यानी दोनों का मिक्सचर, ठीक है। तो ये जो सेगमेंट होते हैं ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। तो भारत में ऐसे 40 जगहों को क्या है चिन्हित किया गया है, जिसमें कि देखते हैं आपके कल्चरल यानी सांस्कृतिक में 32 हैं, इसके बाद नेचुरल में देखते हैं वो सेवन है और अगर मिक्स देखें तो वन है। तो thirty two plus seven thirty nine plus one is equal to forty. ऐसे चालीस जगहों को जो है भारत में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में लिस्टेड किया गया है। ये मॉन्यूमेंट्स देख रहे हैं, स्मारक वगैरह देख रहे हैं, पुराने जो है बिल्डिंग्स देख रहे हैं जो ऐतिहासिक धरोहर का है, ठीक है, पुरातात्विक धरोहर का है। और पैरेलली आप देख रहे हैं कुछ ऐसे नेचुरल साइट्स भी देख रहे हैं। ये नेचुरल साइट्स भी यूनेस्को जो है लिस्टेड करता है। अब याद रखेंगे जो लेटेस्ट एडिशन होता है वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कि अभी थोड़ी कुछ आ, समय पहले तक इसके लिस्ट जो है थर्टी नाइन थी, जिसमें लेटेस्ट एडिशन जो है धौलावीरा है, तो वो क्या है आपके कल्चरल पार्ट है। लेकिन आज हमारा जो एनवायरनमेंट सेगमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से करंट पढ़ रहे हैं तो हमारा अप्रोच ये रहेगा कि हम ये सेवन जो नेचुरल साइट्स हैं जो यूनेस्को के लिस्ट में लिस्टेड हैं इसे कवर करेंगे, क्योंकि ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो याद रखेंगे कौन कौन से तीन महत्वपूर्ण सेगमेंट, सांस्कृतिक, प्राकृतिक और मिश्रित। टोटल संख्या अभी वर्ष अभी देखते हैं दो हज़ार बाईस अप्रैल में अभी हम देख रहे हैं तो इसकी संख्या चालीस है। अब जब कोई भी नया लिस्ट इसमें शामिल किया जाता है या नया कोई जगह, मॉन्यूमेंट्स या स्मारक या कोई प्राकृतिक स्थल को शामिल किया जाता है तो कुछ समय के लिए उसे एक अस्थायी सूची में रखा जाता है। जैसे भारत में भी अभी कुछ एक अस्थायी सूची रखी गई है जिसे एक साल तक हम रखेंगे और उसके बाद जो है वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी इसे रिव्यू करेगी, उसका मूल्यांकन करेगी, उसके बाद डोजियर में इसे प्रकाशित करेगी। देन आफ्टर हम देखेंगे वो नई लिस्ट जो है उसमें इंक्लूड हो जाता है वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में। एक और महत्वपूर्ण सेगमेंट याद रखना, भारत एक ऐसा देश अब बन चुका है जहां पे चालीस ऐसे जो है साइट्स जो है चिन्हित किए गए हैं, स्थल चिन्हित किए गए हैं जो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल है। तो ऐसे भारत जो है, भारत छठा देश बन चुका है, सिक्स कंट्री बन गया है, तो उसे हम कहते हैं सुपर फोर्टी। तो सुपर फोर्टी में शामिल होने वाला भारत छठा देश है। तो ऐसे और कौन-कौन से देश हैं जो चालीस या चालीस से अधिक जो हैं ऐसे जगह हैं जहां पे यूनेस्को के लिस्ट में वो शामिल है, मतलब ऐसे कौन से कंट्री हैं? तो याद रखना जर्मनी है, जर्मनी है, इटली है, ठीक है, दो हो गया। इसके बाद देखते हैं स्पेन है, इसके बाद देखते हैं फ्रांस, ठीक है, चार हो गया, ठीक है, one two three four France हो गया। इसके बाद देखते हैं चाइना और इसके बाद देखते हैं भारत। तो भारत के भारत के भी चार ही, मतलब ये जितने भी कंट्री देख रहे हैं ये सभी जगह क्या है, चालीस या चालीस से अधिक जो हैं ऐसे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट या उनकी जो है जगह है, स्थल हैं, वो चिन्हित किए गए हैं। इसलिए भारत जो है ऐसा छठा कंट्री बन गया है जो सुपर फोर्टी में इंक्लूडेड है। ठीक, तो ये बातें याद रखेंगे। अब इससे रिलेटेड कुछ हम इंपॉर्टेंट स्टैटिक पार्ट को देखते हैं जो आपके एग्जाम में के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो ये इंपॉर्टेंट सेगमेंट आप देख रहे हैं, that is a very very important for examination point of view. यहाँ पे देखते हैं नेचुरल वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो इंडिया से रिलेटेड है, और इसकी कुल संख्या देख रहे हैं कि वन से लेके अगर जाते हैं तो यहाँ सेवन है। तो सेवन जो आप देख रहे हैं कि ये प्राकृतिक स्थल हैं, जहाँ पे देखते हैं कि अगर हम इस 32 प्लस सेवन प्लस वन अगर देखेंगे तो सबसे पहले किसे शामिल किया गया था नेचुरल साइट में? तो नेचुरल साइट में एक्चुअली देखा जाए तो सबसे पहले काजीरंगा नेशनल पार्क को शामिल किया गया था। लेकिन जब ऑप्शन में आपको दिखेगा कंचनजंगा नेशनल पार्क, जो कहाँ पे है, कंचनजंगा नेशनल पार्क सिक्किम में है, तो ये चिकन के पास देख रहे हैं सिक्किम में। तो ये जो जगह है ये एक्चुअल में फर्स्ट सबसे पहले इसे शामिल किया गया था। उसके बाद अगर हम देखेंगे सिर्फ प्राकृतिक, देखो कंचनजंगा मिश्रित श्रेणी में है, जो इसका कल्चरल इंपॉर्टेंस भी है, इसका नेचुरल इंपॉर्टेंस भी है, सांस्कृतिक और यहाँ पे प्राकृतिक दोनों इंपॉर्टेंस है, इसलिए इसका मिश्रित श्रेणी में है। लेकिन अगर आप देखेंगे कि जो काजीरंगा नेशनल पार्क है, काजीरंगा नेशनल पार्क जो देखते हैं वो आपका प्राकृतिक श्रेणी में आसाम में है, और आसाम में ये क्या है, वर्ष उन्नीस सौ पचासी में इसे क्या है, यहाँ पे हम देखते हैं ये आसाम का पार्ट है, तो यहाँ पे इसे चिन्हित किया गया था, शामिल किया गया था यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में। देन हम देखते हैं केवलादेव घाना नेशनल पार्क आपका राजस्थान वाले पार्ट में, केवलादेव घाना नेशनल पार्क, ठीक, ये राजस्थान में उन्नीस सौ पचासी में इसे शामिल किया गया था। मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी तो ये आसाम में है, इसे भी उन्नीस सौ पचासी में शामिल किया गया था, ये आपका आसाम है, ठीक है। देन आफ्टर अगर देखें आप Nanda Devi national park and valley of flowers, Nanda Devi राष्ट्रीय उद्यान और फूलों की घाटी उत्तराखंड में है, उन्नीस सौ अट्ठासी में आपका नंदा देवी शामिल किया गया था। दो हज़ार पाँच में अगर आप देखेंगे तो फूलों की घाटी वैली ऑफ फ्लावर्स, तो कहाँ पे आपका ये आप देख रहे हैं, ये जो जगह है आपका दैट इज उत्तराखंड, जहाँ पे नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान है और फूलों की घाटी है, ठीक है, वहाँ पे भी बहुत बहुत ब्यूटीफुल जगह है, ठीक है, याद रखेंगे। उसके बाद देखते हैं आपका सुंदरबन नेशनल पार्क वेस्ट बंगाल में है, और वेस्ट बंगाल में अगर देखेंगे तो यहाँ पे ये वाला जो सेगमेंट देख रहे हैं ये आपका वेस्ट बंगाल वाला पार्ट है, जिसे वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में यहाँ पे देखते हैं वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में इसे शामिल किया गया था। देन अगर देखेंगे वेस्टर्न घाट जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भारत में किसी भी दृष्टि से, चाहे इसकी सौंदर्य की बात करें, नेचुरल ब्यूटी की बात करें, चाहे बायोडाइवर्सिटी की बात करें, चाहे हिल्स और पहाड़ों की बात करें, चाहे यहाँ पे, अ, लाइक देखते हैं different type of flora and fauna, वनस्पति जंतुओं की बात करें, बहुत रिच एरिया है, बहुत समृद्ध एरिया है ये आपका भारत का पश्चिमी घाट, जो स्टार्ट होता है महाराष्ट्र से गोवा होते हुए कर्नाटका, तमिलनाडु और केरला को कवर करता है यहाँ से लेके यहाँ तक। तो ये जो सेगमेंट है वर्ष दो हज़ार बारह में इसे क्या है यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। और लेटेस्ट एडिशन प्राकृतिक श्रेणी में है great Himalaya national park Himachal Pradesh, वर्ष दो हज़ार चौदह में इसे शामिल किया गया था। आपका जो हिमाचल देख रहे हैं ये जो पार्ट है, तो यहाँ पे आपका ये कौन सा है, ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क, ठीक। तो याद रखेंगे लेटेस्ट एडिशन कौन सा है, ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क। और अगर कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान की जब बात करते हैं तो वो मिश्रित श्रेणी में जो फर्स्ट सबसे पहले इसे शामिल किया गया था, ठीक है, लेकिन वो मिश्रित श्रेणी में। तो याद रखेंगे अगर आप कल्चरल पार्ट को कवर करते हैं तो आर्ट एंड कल्चर, ज्योग्राफी वाले पार्ट में इसे आप पढ़ सकते हैं। हमारा कवर करना था ये Environmental सेक्टर का, तो ये हमने कवर कर लिया। याद रखेंगे ये लिस्ट आपको कभी भी एग्जाम में आपसे टकरा सकता है, तो अच्छे से आप इसको लर्न करते चलेंगे। ठीक, आगे देखते हैं आज का दूसरा महत्वपूर्ण आर्टिकल, और that is again a very important content, it is about the earth day, पृथ्वी दिवस। ठीक है, पृथ्वी दिवस जो है वर्ष देखते हैं 2022 में 22 अप्रैल को जो है इसकी फिफ्टी सेकेंड जो है एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई है, बावनवीं वर्षगांठ मनाई गई है। ये क्यों मनाया जाता है? क्योंकि पृथ्वी दिवस पर्यावरण संरक्षण को संकल्प लेने हेतु एक अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम है, जिसे स्टार्ट किन्होंने किया था? गेलार्ड नेल्सन साहब ने किया था, जो क्या है एक अमेरिकन सीनेटर थे वो। तो गेलार्ड नेल्सन साहब ने सबसे पहले ये एक उनका जो है प्रोग्राम दिमाग में आया, उनका जो है एक आइडिया दिमाग में आया कि पर्यावरण संरक्षण को डेडिकेट करते हुए, खासकर पृथ्वी को डेडिकेट करते हुए, अर्थ को डेडिकेट करते हुए हम एक डे सेलिब्रेट करेंगे जो पर्यावरण संरक्षण को जो है उसका मैसेज देगा। और every year we celebrate on earth day, world earth day वो होता है 22 अप्रैल 2000, आ, इस साल का जो है 2022 को, और एवरी ईयर हम मनाते हैं 22 अप्रैल को। ठीक है, पहली बार कब मनाया गया था? 1970 में मनाया गया था, 1970 में। तो ये रिसेंटली स्टार्टेड है, बहुत पुराना नहीं है, याद रखेंगे 1970 में स्टार्ट किया गया था। और याद रखेंगे यूनाइटेड नेशन ने इसे अप्रूवल देते हुए वर्ष 2009 में 22 अप्रैल को फिर से रीनेम कर दिया गया और अंतर्राष्ट्रीय मातृ पृथ्वी दिवस, इंटरनेशनल मदर अर्थ डे के रूप में इसे अब मनाते हैं। तो याद रखेंगे वर्ष 2009 में इसे क्या है, आप लाइक उसे यूनाइटेड नेशन ने और ज़्यादा उसका नाम रीनेम कर दिया, पुनः उसे परिभाषित कर दिया और नया नाम दिया इंटरनेशनल मदर अर्थ डे। ठीक है, तो ये भी याद रखेंगे, गेलार्ड नेल्सन साहब एग्जाम में पूछा जा चुका है, पृथ्वी दिवस एग्जाम में पूछा जा चुका है। इस साल का जो थीम है याद रखेंगे, इन्वेस्ट इन आवर प्लेनेट, हमारे ग्रह में निवेश करें, ये इस साल का थीम है। ये बातें अभी सभी को समझ में आ गई। अब यहाँ पे याद रखेंगे इसका स्टैटिक पार्ट, इसका स्टैटिक पार्ट यहाँ पे याद रखें, बड़ा इंटरेस्टिंग और बहुत ही लाइक लिंक है एक दूसरे के साथ। जैसे हम देखते हैं 22 क्या है, अप्रैल है, तो 22 अप्रैल है तो ये क्या है, पृथ्वी दिवस, अर्थ डे है। अगर आप उसका जो है 30 डेज माइनस चले जाएं और 30 डेज प्लस करें तो इसमें जो है ठीक नेक्स्ट जो देखते हैं 22 मई हो जाता है और इसके पीछे जाते हैं तो 22 आपका मार्च हो जाता है। ये दोनों डेट फिर से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपकी एनवायरनमेंट सेगमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो कैसे याद रखेंगे तीनों को? आप हमेशा तीनों को एक ही साथ याद रखेंगे। 22 April earth day, world earth day, 22 मई जो है बायोडाइवर्सिटी डे, जैव विविधता दिवस, जैव विविधता दिवस। और वैसे ही अगर आप देखेंगे वो होता है दैट इज ये होता है विश्व जल दिवस, विश्व जल, वर्ल्ड वाटर डे। तो यहाँ पे वर्ल्ड वाटर डे, विश्व जल दिवस, ये जल दिवस क्यों मनाया जाता है कभी सोचें आप? क्योंकि वाटर अपने आप में बहुत बड़ा अभी अब लाइक एक ऐसा रिसोर्स है, एक ऐसा संसाधन है जहाँ पे आप देखते हैं उसकी कमी हमेशा से महसूस की जाती है। आप सोचते होंगे कि भाई पृथ्वी का तो 71% पार्ट क्या है, 71% क्या है आपका वाटर है, 29% क्या है आपका जो है आपका लैंड है यानी टेरेस्ट्रियल पार्ट है, थल है, तो फिर क्यों इतना वरी करना। तो याद रखेंगे अगर इस 71% वाले पार्ट को अगर आप इसका लाइक फर्दर इसका जो है ब्रेक डाउन करें तो देखिए क्या इंटरेस्टिंग फैक्ट निकल के आता है। देखो पृथ्वी में क्या है, 71% क्या है, वाटर है। अब इसका जो ब्रेक डाउन अगर करते हैं तो कितना समुद्री है, समुद्री में अगर देखते हैं तो 97% क्या है, ये समुद्री पानी है जो किसी काम के नहीं है हमारे, ना उसे ड्रिंक, ड्रिंकिंग वाटर के रूप में यूज़ कर सकते हैं, ना उसे क्या एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ कर सकते हैं, ना उसका कोई दूसरा इंपॉर्टेंट। ठीक है, वो अपने आप में इकोसिस्टम का एक बहुत समृद्ध एरिया जरूर है, लेकिन याद रखेंगे हम जब वाटर की रिक्वायरमेंट है, हमारे जब वाटर की ज़रूरत है, जहाँ पे देखते हैं कि गर्मियों में पानी की जो है बहुत ज़्यादा कमी महसूस होती है, आ, सूखा कभी पड़ता है फसलों को, तो वहाँ पे पानी हम सप्लाई नहीं कर पाते क्योंकि ये मल-, मराइन वाटर होता है, लवणीय पानी होता है, ठीक है। तो ये अब क्या करते हैं देखो, तो ये सेवन, नाइन्टी सेवन परसेंट पानी को अगर ट्रीटमेंट कर देते हैं, जैसे इज़-, इजराइल वगैरह ने ट्रीटमेंट कर रखा है, तो उस प्रकार का जो ट्रीटमेंट है वो काफ़ी कॉस्टली जाता है। तो फिलहाल जो फैक्ट यहाँ से निकल के आ रहा है, देखो कुल है इकहत्तर परसेंट पानी, उसको हम सौ परसेंट मान सकते हैं। अगर सौ परसेंट में क्या संतानवे परसेंट क्या समुद्री है, तो बचा हुआ तीन परसेंट क्या है आपका स्वच्छ जल है। केवल देखो पृथ्वी का केवल तीन प्रतिशत, तीन प्रतिशत पानी क्या स्वच्छ जल है। अब इसमें भी फिर से निकाल के देखो, इसका फर्दर ब्रेकडाउन करो तो आपको फिर से नया फैक्ट देखने को मिलेगा। इसका अगर आप इसको क्या आप फिलहाल के लिए हंड्रेड परसेंट मान लोगे, क्योंकि स्वच्छ जल को अपने आप में फर्दर ब्रेकडाउन कर रहे हैं, तो ये जो ब्रेकडाउन होगा ये आपके लिए फिर से एक नया फैक्ट लेकर आएगा। ये जो ब्रेकडाउन होगा अगर आप देखते हैं तो ये है आपका 75% ये क्या होता है, ये पानी होता है आपका हिम और ग्लेशियर के फॉर्म में, यानी कि स्नो और ग्लेशियर के फॉर्म में, ठीक है। तो इसे फिर से आप यूज नहीं कर पा रहे हो। अब बचता है क्या है, आप देखते हैं कि 24% ये क्या है आपका भूमिगत जल, ग्राउंड वाटर है। ये क्या आपका ग्राउंड वाटर है, भूमिगत जल है। अब देखते क्या है कि बचा हुआ जो है देखते हैं 0.3% ये क्या है आपका, ये है आपका झील वगैरह का, ठीक है, लेक वगैरह का। और यहाँ पे देखते हैं 0.03% ये क्या होता है आपका नदियों का। अब सोचिए आप कहाँ यूटिलाइज कर पा रहे हैं, ना आप इसको यूटिलाइज कर पा रहे हैं, ना इसको प्रॉपर यूटिलाइज कर रहे हैं। ठीक है, हम नीचे से खींच रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर हम देखते हैं 100% के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो सेगमेंट है बहुत छोटा है, जब पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन कितनी हो चुकी है, सेवन बिलियन से ज़्यादा हो चुकी है। तो आप देखेंगे तो पानी की कमी हमेशा महसूस की जाएगी भविष्य में भी, तो याद रखेंगे इसलिए वाटर कंजर्वेशन अपने आप में एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है। तो इसलिए याद रखेंगे ये इसका स्टैटिक पार्ट है जहाँ पे बहुत नए नए प्रकार के फैक्ट आपको देखने को मिल रहा है। तो ऐसे ही सभी current affairs के पार्ट में हम कुछ नए नए फैक्ट को हमेशा शामिल करेंगे जो आपको एग्जाम में आपको बेहतर अप्रोच प्रोवाइड करेगा। Now come to the very important part of today's session, that is Mazagon Dock Limited का प्रोजेक्ट 75 का उसका छठी स्कॉर्पियन सबमरीन वागसीर जो है लॉन्च की गई है। ये वागसीर है जिसे Mazagon Dock Limited shipyard Limited के द्वारा बनाया गया है। तो याद रखना रक्षा क्षेत्र में भारत में अगर देखा जाए तो प्रमुख जो पीएसयू है, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम है, इसकी संख्या क्या है, नौ से दस है। तो उनमें से एक है मझगांव डाक डाक शिपयार्ड लिमिटेड। वैसे देखते हैं Garden Reach Shipyard Limited, Hindustan Aeronautics Limited, ठीक है, भारत डायनामिक्स लिमिटेड, इस प्रकार अलग अलग इसके क्या हैं, रक्षा क्षेत्र के उत्पाद बनाने के लिए पीएसयू हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं। तो यहाँ पे एक वर्ड है, देखो ये आपके cgpsc में पूछा जा चुका है, प्रोजेक्ट 75। अगर 2018-19 का पेपर आप उठा कर देखें तो ये एग्जाम में पूछा जा चुका है कि ये मझगांव, ये प्रोजेक्ट 75 का संबंध किससे है, ठीक है। तो सबसे पहले आप इसका जो करंट सेगमेंट उसे कवर करें तो करंट सेगमेंट में देखेंगे कि मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स ने क्या है, प्रोजेक्ट 75 की छठी सबमरीन वागसीर को जो है शामिल किया है। और ये कौन से श्रेणी का है, स्कॉर्पियन श्रेणी का है, मतलब डीजल इलेक्ट्रिक श्रेणी का है, ठीक है। ये जो है आपका न्यूक्लियर सबमरीन नहीं है, ठीक। तो डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है क्या है, इसे स्कॉर्पियन श्रेणी कहते हैं। और यहाँ पे याद रखेंगे डीजल इलेक्ट्रिक प्रोपल्सन सिस्टम के द्वारा ये चलेगा क्योंकि स्कॉर्पियन श्रेणी है। तो अब यहाँ पे क्या देखते हैं कि भारत में अगर हम प्रोजेक्ट 75 की बात करें तो याद रखना एक वर्ष था उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे ये ठीक वही वर्ष था जब हमने भारत के साथ, भारत और पाकिस्तान के बीच में कारगिल वॉर हुआ। तो कारगिल वॉर के बाद जब देखते हैं रिव्यू करती है स्टैंडिंग कमेटी पार्लियामेंट की, और वहाँ पे जो है रक्षा विकास प्राधिकरण भी उसी वर्ष जो है घोषित किया गया था, ठीक है, कि इसकी स्थापना करनी पड़ेगी क्योंकि रक्षा क्षेत्र में हमको क्या है और मजबूत होना है। तो उस समय जो है कि प्रोजेक्ट 75 और थर्टी इयर्स, थर्टी इयर्स का जो सबमरीन का एक और प्रोग्राम स्कीम लॉन्च किया गया था, वो दो स्कीम लॉन्च किया गया था। तो प्रोजेक्ट सब, अ, 75 के थ्रू हम देखेंगे कि छह ऐसे स्वदेशी सबमरीन हम बनाएंगे। ये स्वदेशी सबमरीन कौन होगा, यहाँ पे हम टेक्नोलॉजी भले विदेश से आयातित करेंगे, जैसे कि ये वाला जो देखते हैं हम फ्रांस से आयात किए थे, ठीक है।
फ्रांस की टेक्नोलॉजी होगी, लेकिन जो डेवलपमेंट होगा वो इंडिजिनस होगा, स्वदेशी होगा। तो ऐसे छह सबमरीन हमको जो है प्रोजेक्ट 75 के थ्रू हमको क्या है बनाने थे, ठीक है, जिसे हम 2005 से स्टार्ट करते हैं और 2012 तक हम उसको डिलीवर करने का टारगेट रखते हैं। लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से हम अभी जो है छठी उसकी सबमरीन जस्ट हमें इसे क्या है कमीशन करे हैं, शामिल किए हुए हैं। तो याद रखेंगे कि ये जो पार्ट है बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब इसका जो है स्टैटिक पार्ट हम देखते हैं, इसका स्टैटिक पार्ट ये है कि यहाँ पे देख रहे हैं जो मैंने पॉइंट डिस्कस किया कि हम देखते हैं प्रोजेक्ट 75 और 30 इयर्स जो है पनडुब्बी निर्माण योजना कब अनुमोदित किया गया था, 1999 में। अब यहाँ पे देखते क्या है, कितने छह ऐसे कन्वेंशनल पनडुब्बी सबमरीन जो है स्वदेशी निर्माण से हम बनाएंगे जो लेटेस्ट और अत्याधुनिक होगा। तो इसे हमने क्या है अभी जो है उसे छठा वाला हमने अभी जस्ट रिसीव किया है, ठीक है। लेकिन दूसरा देख रहे हैं यहाँ पे थर्टी वर थर्टी ईयर जो है पनडुब्बी निर्माण योजना, जिसमें कि हम देखते हैं 2030 तक हमको 24 ऐसे कन्वेंशनल पारंपरिक जो है आप देखते हैं पनडुब्बी जो है हमारा निर्माण करना टारगेट है, ठीक है, 2030 तक। अभी 2022 हम एंटर कर चुके हैं, तो 2030 तक, और अभी हमारे पास कितना है, केवल 6, ठीक। तो यहाँ पे क्या देखते हैं कि भारत में जो बनेगी 24, जो 2030 तक बनेगी, उसका जो है 24 में से 6 जो होंगे क्या होंगे, न्यूक्लियर सबमरीन होंगे। आपको मैं अगर क्वेश्चन पूछूं भारत के पास कितने न्यूक्लियर सबमरीन हैं, तो अगर देखा जाए तो उसकी संख्या है 2, और वर्तमान में देखेंगे तो उसकी संख्या 1 है। जैसे कि आप देखते हैं आईएनएस अरिहंत, ठीक है, तो अरिहंत जो सबमरीन है, ठीक है, ये आप देखते हैं ये अरिहंत, ठीक है, अरिहंत जो है सबमरीन है, ये क्या है, न्यूक्लियर सबमरीन है। अब आप सोच रहे होंगे आईएनएस चक्र भी तो है, बिल्कुल है, लेकिन क्या है, ये क्या है, हमने इसे लीज पे ले रखा था रशिया से, और जल्द ही रशिया इसे वापस ले जाने वाला है। तो फिलहाल तो आप आईएनएस चक्र को माइनस कर दो, क्योंकि अब वो डीकमीशन होने के फॉर्म में है, उसे क्या वापस ले जाने वाला है रशिया। तो हमारे पास क्या है, अरिहंत ही एकमात्र बचा है। हाँ, इसमें कोई नया चीज जुड़ेगा क्या? यस, एक नया जुड़ेगा जो कमीशन होने वाला है। एक नया सबमरीन जो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा वो है अरिघाट। एक नया जो सबमरीन जो बनने, जो शामिल होने वाला है, कमीशन होने वाला है भारत के जो है यहाँ पे नेवी में, नेवल सेना में। तो इसमें देखते क्या है कि आय जो है अरिघाट जो है आपका नया जो सबमरीन बनेगा, ये जो शामिल होगा, ये भी क्या एक न्यूक्लियर सबमरीन बनेगा, ठीक है। तो न्यूक्लियर सबमरीन की एक्चुअल में तीन न्यूज़ में आएंगे, अरिहंत, आईएनएस चक्र और अरिघाट, तो याद रखेंगे। और अगर आपको पूछा जाए भारत की पहली न्यूक्लियर सबमरीन कौन सी है, तो अगर आपको कहा जाए तो अप्सरा टिक करेंगे, लेकिन वो प्रायोगिक था, ठीक है, वो प्रैक्टिकल था। जब कोई भी टेक्नोलॉजी का प्रदर्शन पहले करते तब उसको रियलिस्टिक फॉर्म में बनाते हैं। तो हमारा तकनीक, तकनीकी प्रदर्शन या टेक्नोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेशन क्या था आपका, आईएनएस अप्सरा था, जो उन्नीस सौ चौवन पचपन के समय में ही उसे क्या है बना दिया गया था, ठीक है। तो ये बातें याद रखेंगे, इससे रिलेटेड आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। प्रोजेक्ट 75 के तरह जो है के तहत जो है तिरालीस हजार करोड़ का अनुबंध किया गया था 2005 में, और 2012 से इसे डिलीवर करना शुरू करना था, बट कुछ रीजन से क्या है वो डिले हुआ, ठीक है, जिसमें हमारा टेक्नोलॉजी मदद कौन कर रहा था, फ्रांस मदद कर रहा था, ठीक। याद रखेंगे प्रोजेक्ट 75 के through INS Kalvari, INS Khanderi, INS Karanj और आईएनएस वेला को ऑलरेडी चालू किया गया है, ठीक। अब यहाँ पे आगे हम देखते हैं आज के सेशन का next topic, again a very important, ये इंपॉर्टेंट सेगमेंट देखो आपका एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, अगर इसको आप पढ़ लेंगे समझ जाएंगे तो बहुत कुछ जान जाएंगे। देखो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम जो है उसमें संशोधन किया गया है। ये संशोधन क्या अमेंडमेंट किया गया वर्ष 2021 में जो बिल आया है, इस बिल में देखेंगे कुछ नई नई प्रकार की जो है बातें कही गई है, जो कुछ कंट्रोवर्शियल भी है। और कंट्रोवर्शियल इस सेगमेंट में है कि हम देखेंगे जो छह महत्वपूर्ण अनुसूचियां होती हैं इसकी, वो छह अनुसूची में कुछ ना कुछ बदलाव किया गया है। तो ये बदलाव क्या क्या है, सभी अनुसूची के डिटेल बदलाव में जाने की जरूरत फिलहाल नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है काम की चीज़ें उसे मैं बता रहा हूँ। देखो वन्य जीवों और पौधों की विभिन्न प्रजातियों को शामिल करने के लिए क्या है, अनुसूचियों की जो है हम संशोधित सूची की अभी सिफारिश की गई है। ये क्या है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 है। इसमें यह कहा गया है कि कुछ ऐसे एनिमल्स हैं, कुछ ऐसे प्लांट हैं, उनकी जो प्रजातियां हैं उनको ये जो छह इंडेक्स है, छह अनुसूची है, ये अनुसूची में कोई भी शामिल ही नहीं है, कुछ ऐसे छूट गए हैं तो उसको शामिल करने के लिए फिर से कही गई है। ये अच्छी बात है क्योंकि उनका संरक्षण हो जाएगा। अब दूसरी बात ये है कि इसमें कुछ ऐसी बातें कही गई हैं जो विवादास्पद भी हो सकती है, जिसमें कि राज्य सरकारों के कुछ अधिकार को के ऊपर जो है केंद्र सरकार को जो है प्राथमिकता दी गई है, क्योंकि स्थानीय स्तर के कुछ बातें जो है राज्य स्तर ज़्यादा बेहतर तरीके से उसे क्या करती है, मैनेज कर पाती है, लेकिन उसका लाइक हायरार्कियल कंट्रोल, उसका जो है पद अनुक्रम जो है कंट्रोल ऊपर ले लिया गया है, उसे हम कहते हैं यूनियन गवर्नमेंट या राज्य जो है केंद्र सरकार। तो यहाँ पे देखेंगे क्या है इसके बारे में कुछ बातें जो फैक्ट आप पे काम में आएगा वही फैक्ट को हम कवर कर रहे हैं। देखो अगर nineteen seventy two wild life protection act की बात करें तो आपने नाम सुना होगा नेशनल पार्क, आपने नाम सुना होगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो ये कौन किस एक्ट के थ्रू बनाए जाते हैं, कभी आपने सोचा है? ये इसी एक्ट के थ्रू बनाए जाते हैं, 1972 एक्ट के थ्रू। और इसमें क्या है, वर्ष 2002 में इसमें सर जो है जो है इसमें क्या है अमेंडमेंट कर दिया गया, इसमें क्या संशोधन कर दिया गया। और इस संशोधन के बाद देखते हैं कि हमारे पास देखते हैं, आपने नाम सुना होगा समुदाय रिजर्व और एक नाम सुने होंगे आपका संरक्षण रिजर्व, ठीक है, community reserve and conservation reserve, ये दो नाम सुने हैं। तो 1972 से स्टार्ट किया गया था कि हम नेशनल पार्क बनाएंगे, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाएंगे, और यहाँ पे जो है अधिकार जो है राज्यों को दिया गया था, उसमें केंद्र सरकार की भूमिका भी रहती है, लेकिन राज्यों को भी काफ़ी अधिकार दिया गया था। तो आप क्या देखते हैं कि उसमें क्या है, वर्ष 2002 में एक ऐसा जो है कानून लाया गया जिसमें हमने देखा कि दो और नए प्रकार के ऐसे संरक्षित क्षेत्र की बात की गई, उसका एक नाम है संरक्षण रिजर्व यानी कंजर्वेशन रिजर्व, दूसरा है कम्युनिटी रिजर्व। कम्युनिटी रिजर्व में किसी क्षेत्र में किसी विशेष कम्युनिटी को अधिकार दिए दिया जाता है कि पूरा एरिया को आप प्रोटेक्ट करो, ठीक है, और वहाँ पे उनको जो है थोड़ा सा ऑटोनॉमस दे दिया जाता है, अधिकार दे दिया जाता है। लेकिन कंजर्वेशन रिजर्व में क्या होता है, कोई भी नेशनल पार्क है, जैसे ये कोई नेशनल पार्क है, ये कोई नेशनल पार्क है, तो इसका जो सराउंडिंग या एडजेसेंट पार्ट है, संलग्न क्षेत्र है, उस संलग्न क्षेत्र को भी हम प्रोटेक्ट करेंगे तो वो जो प्रोटेक्शन होगा वो हैगा संरक्षण रिजर्व, कंजर्वेशन रिजर्व होगा, जिसकी जिसमें क्या है, राज्य स्तर को, राष्ट्र राज्य को जो है ज़्यादा अधिकार दिए गए थे। कोई क्षेत्र को, जैसे कि बारनवापारा हो गया, इंद्रावती नेशनल पार्क हो गया, आप कोई भी कोई भी ऐसा संरक्षित क्षेत्र, उसका एडजेसेंट जो पार्ट है, उसका जो संलग्न पार्ट है, उसे क्या है हम चिन्हित करेंगे, उसे लोकल वहाँ की जो कंजर्वेशन कमेटी होगी उस क्षेत्र में रहने वाले लोगों की, उनको जो है अधिकार देंगे कि आप इसका संरक्षण करो, ठीक है। तो ये जो है अधिकार राज्यों को दिए गए थे, अब वो उसको छीन किस लिए दिया गया, उसे अब राष्ट्रीय स्तर पर ले जाया गया। तो ये एक पॉइंट याद रखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे 2002 में ये चीज जोड़ा गया था, याद रखेंगे आपके मेंस का पार्ट भी है, प्रीलिम्स का पार्ट भी है, ठीक है। तो भारत में अगर देखा जाए, भारत में अगर इसकी संख्या देखी जाए तो यहाँ पे देखेंगे कि संरक्षण रिजर्व की संख्या टोटल अभी क्या है, संतानवे हो चुकी है। और भारत का पहला ऐसा संरक्षण रिजर्व, कंजर्वेशन रिजर्व कौन था, आपका तमिलनाडु का तिरुनेलवेली, तिरुनेलवेली जो है फर्स्ट था। नेशनल पार्क में देखें, भारत में नेशनल पार्क की संख्या, कुल संख्या अभी कितनी है, ठीक है, 106 है। उसमें लेटेस्ट नेशनल पार्क कौन से हैं, ठीक है, रायमोना और देहिंग पटकाई। देहिंग पटकाई है, रायमोना नेशनल पार्क, दोनों आसाम में है। ये क्या है आपकी 106 नेशनल पार्क का पार्ट है। और वैसे ही देखते हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी किसकी इतनी संख्या कितनी है, 566। ये क्या है, टोटल संख्या है जो वन्य जीव अभ्यारण्य जो इसी के थ्रू बनते हैं, है ना। तो इसमें क्या है, कुछ बदलाव किया गया है। तो बदलाव में याद रखें, एक जो है कंजर्वेशन रिजर्व की बात आप जान लो, और दूसरा आप देखते हैं कि इसमें हम देखते हैं कि इसका जो है कुछ लाइक जो पनिशमेंट वाला पार्ट होता है कि अगर कोई हंटिंग करता है, गैर कानूनी काम करता है, या जो इसमें जो प्रोविज़न है उसको जो है मानने से मना करता है, तो मना करता है तो वर्ष दो हज़ार वर्ष 1972 में जो प्रावधान थे कि कोई भी इसमें जितने भी प्रकार के अलग-अलग प्रकार के प्रावधान हैं उसका उल्लंघन करने पर पच्चीस हज़ार रुपये तक फाइन लगता था। और विशेष रूप से संरक्षित जानवर को अगर हम उसमें उसे नुकसान पहुंचाते थे तो आप यहाँ पे देखते हैं दस हज़ार रुपये का पनिशमेंट था। तो अब वहाँ पे देखते क्या है कि इसकी बढ़ाकर इसे कर दिया गया एक लाख रुपए तक, और यहाँ पे देखिए पच्चीस हज़ार रुपये तक ये जो है विधेयक 2021 में जो है इसे बढ़ा दिया गया है, शामिल किया गया है। तो ये तो अच्छी बात है, लेकिन कुछ प्रावधान है जो राज्यों के प्रावधान को काट लिया गया है और उसे क्या है ज़्यादा पावरफुल बना बना दिया गया है जो है सेंट्रल गवर्नमेंट को। तो उसलिए क्या कुछ विवाद है, कुछ एनिमल और कुछ स्पीसीज को लेके भी कुछ विशेष प्रकार की बातें कही गई हैं, अलग-अलग उसकी अब लाइक उनके जो रिकमेंडेशंस हैं, ठीक है। ये स्टैंडिंग कमेटी का जो है सिफारिश था, उस रिपोर्ट को पढ़ा गया और यहाँ पे देखते हैं चूंकि गवर्नमेंट के पास मेजॉरिटी है तो ऑब्वियसली इसे पास तो कर दिया जाएगा, लेकिन कभी ना कभी हम Environmental सेगमेंट से एक एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें तो कुछ बातें, कुछ अमेंडमेंट जो होते हैं वो हमेशा जो है फ्रूटफुल नहीं होते। हमेशा हमारे पास जो डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन है, जो हमारे पास इसका संरक्षण का जो स्तर है वो ज़्यादा मजबूत और ज़्यादा कड़े होने चाहिए ताकि हम इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट कर सकें, ठीक है। तो फिलहाल आज के सेशन में हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में कुछ नई बातों के साथ। और current affairs से रिलेटेड किसी प्रकार का कोई भी डाउट होता है आज के सेशन में तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में पूछिए। Thank you so much, have a nice day.